Assalamu alaikum grade 5th it's your science class time. Hope you enjoyed a lot your Eid vacations. Now open your science book general science page number 19 exercise question number first pick a tick in front of right statement and cross to a wrong one. Student आज हम क्या कर रहे हैं? exercise कर रहे हैं यूनिट नंबर फ़र्स्ट की, ठीक है? तो हम लोगों के पास सबसे पहला कौन सा है? क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट में टिक क्रॉस है, यानी ट्रू फॉल्स है। Animals with similar characteristics are place in one group true ठीक है? Reptiles have their own on their bodies यानी कि रिप्टाइल्स के जो रिप्टाइल्स होते हैं, रेंगने वाले जानवर, उनकी बॉडीज़ पे हेयर होते हैं तो ये गलत है, ठीक है? क्रॉस फॉल्स हो गया। Bat is a mammal that can fly के चमगादड़ एक ऐसा मैमल है जो कि क्या कर सकता है, उड़ सकता है तो ये ट्रू है। The largest group of plants is flowering plants तो ये ठीक है, ट्रू है। Veins of dicot leaves run parallel to each other तो ये क्रॉस है, क्योंकि वो पैरेलल नहीं होते, वो नेटवर्क बना होता है पूरे फ्लावर में। नेक्स्ट है match the animals in column A with their respective class in column B, list A and list B, यानी कि कॉलम ए कॉलम बी दिए गए हैं। ए में सारे एनिमल्स आपको दिए गए हैं और बी में उनके क्लासेस यानी कि ग्रुप्स क्लासिफिकेशन जो की थी वो दी गई हैं। तो सबसे पहले पिजन, तो पिजन हमारे पास हमेशा किस में आता है? बर्ड में, यानी कि कबूतर। तो ये आपको नज़र आ रहा है कि कहाँ पर किया हुआ है, पिजन डायरेक्ट लाकर बर्ड पे किया हुआ है, ठीक है, इस तरह। नेक्स्ट है रोहू। रोहू एक फ़िश का नाम है, तो रोहू कौन सी क्लास में आएगी? फ़िश में। इसी तरह अगर हम बफेलो को देखें तो बफेलो क्या है? मैमल है। फ्रॉग की बात करें तो फ्रॉग हमारे पास एम्फीबियन है। लिजर्ड, तो लिजर्ड हमारे पास रेप्टाइल्स होता है। तो ये आपने इस तरह मैच करना है। अगर आपको पेंसिल से नज़र नहीं आ रहा तो ये मैंने आपको करके दिखा दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाते हैं exercise की। Encircle the correct answer. सबसे पहला है classification of animals and plants is called, जिस वो वाली क्लासिफिकेशन, वो वाली हम लोग ब्रांच जब पढ़ते हैं जिसमें क्लासिफिकेशन हम कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? टेक्सोनॉमी, ठीक है। ए को आपने सर्कल करना है। Which one is non flowering plant, जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट हमने पढ़े थे इनमें से कौन से, तो हमने बी वाला आप सर्कल कर लें, मोज, ठीक है। Running birds they lost their ability of flight due to having no enemies. हमने रिप्टाइल्स में पढ़ा था कि सॉरी रनिंग बर्ड्स, बर्ड्स में हमने पढ़ा था कि कुछ बर्ड्स होते हैं वो रनिंग होते हैं क्योंकि वो अपनी जो भागने की, उड़ने की सलाहियत इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन उस एरिया पे कोई वो नहीं रहता, उस एरिया पे कोई भी उनके एनिमीज़ नहीं होते, इसलिए वो उड़ नहीं उड़ते नहीं हैं बल्कि भागते हैं, तो वो जो फ्लाइंग एबिलिटी है वो उनकी लॉस्ट हो जाती है। नेक्स्ट है identify reptile among the followings. Has hair on the body, has hard rough skin, Feeds baby on its milk, give birth to babies. तो आपने बी को सर्कल करना है। Has hard rough skin. Monocot plants can be differentiated from dicot plants by the characteristics of, हमने मोनोकॉट डाइकॉट प्लांट पढ़े थे लास्ट लेक्चर में, तो वो कह रहे हैं एक दूसरे से कैसे डिफ्रेंशिएट किया जाता है। नीचे हमने बातें जो चार आपके पास दी गई हैं ऑप्शन, उनको देखें। सबसे पहले roots deep in the soil, grow in desert only, hard and woody stem, number of cotyledons. तो डायकॉट और मोनोकॉट में हमेशा हम लोग कोटिलेडन्स के उस पर क्या कर रहे होते हैं, बेस पे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। मोनो में एक और डाई में दो, ठीक है। फिलिंग द ब्लैंक्स, डी हमारे पास क्वेश्चन है, filling the blanks with the most suitable word. Non flowering plants generally grow in damp places, इसमें क्या है, damp, D A M P, ठीक है। Monocots and dicots are the sub group of flowering plant. Next है insects and worms are the sub group of invertebrates, ठीक है। Those vertebrates which respire through gills are fish. वो वर्टिब्रेट जो कि अपने गिल्स के थ्रू रिस्पायर करते हैं उनको क्या कहा जाता है, फिशेस, फिश, ठीक है। Snakes, lizards, crocodiles, tortoise, turtle all belong to the all group of reptiles. तो ये सारे के सारे हम बात कर रहे हैं तो ये किस में आ रहा है, ये हमारे पास रेप्टाइल्स में आते हैं, ठीक है। अब हम लोग आते हैं question, question number two, come to the copy work. Short, write short answer to the following questions. ये शॉर्ट आंसर है और ये जो मैंने फर्स्ट टू पे टिक किया ये ऑलरेडी मैंने आपको पिक्चर सेंड की थी, तो आपने ये काम किया होगा, और जिन्होंने नहीं किया दोबारा से सेंड हो रही हैं तो आप काइंडली ये काम कर लें। पहला क्वेश्चन है name the colours which are found in algae. There are three colours found in algae, green, red, brown. इसी तरह आपने काम करना है, ठीक है। जो आपने टर्मिनोलॉजीज की हैं उससे नेक्स्ट पेज पे आपने इस तरह काम करना है, क्वेश्चन आंसर करने हैं। क्वेश्चन नंबर टू है write two main characteristics of animals. तो the two main characteristics of animals are they can move from one place to another, they can not make their own food. तो आपने क्या करना है, उसके बाद क्वेश्चन के कंप्लीट हो गया आंसर, तो आपने डबल लाइन लगानी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है list some characteristics of amphibians. Heading आपने देनी है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्फीबियंस। पहला है एम्फीबियंस आर वर्टिब्रेट्स, दूसरा है, और आपने इसी तरह पॉइंट्स में करना है जस्ट लाइक it, ठीक है। जैसे ये मैंने पॉइंट्स दिए हैं, कोई वन टू थ्री नहीं लिखना, इस तरह आपने पॉइंट्स में लिखना है और कोई पैराग्राफ की सूरत में नहीं लिखना। एम्फीबियंस आर वर्टिब्रेट्स, दूसरा है they have complex life cycle, तीसरा है amphibians are live in both water as well as on land. चौथ फिर उसके बाद आखिरी है, उसमें एग्जाम्पल मैंने दिए, एग्जाम्पल है हमारे पास फ्रॉग एंड टोड। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आते हैं, mention two characteristics of flowering plants.
आंसर आपने देकर पॉइंट में लिखना है flowering plants produce flowers for their reproduction full stop. Next line में लिखना है in flowering plants some flowers are very large for example E G का मतलब होता है for example sunflower and some flowers are very small and inconspicuous for example wheat. I N C O N S P I C U O U S ठीक है? क्वेश्चन नंबर फाइव है what are the characteristics of insects answer देकर हमने इसी तरह पॉइंट में लिखना है, जिस तरह हमने, मैंने आपको पहले बताया और इस क्वेश्चन नंबर फोर में भी आपने पॉइंट्स में ही लिखना है। An insects has hard outer skeleton यानी इंसेक्ट्स का जो आउटर स्केलेटन होता है, बाहर का, जैसे कि आप कॉकरोच को जहन में रखो, उसका बाहर का जो स्केलेटन होता है, वो क्या होता है, टफ होता है, हार्ड होता है, ठीक है। It has three body parts, ये तो आपको भी पता है, थ्री बॉडी पार्ट्स होते हैं, हेड होता है, थोरेक्स होता है, अब्डोमेन रीजन होता है। It has antenna on its head, और इनके जो हेड पे एंटीना, यानी कि वो जो दो एंटीना लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं, वो भी प्रेजेंट होती हैं। और इसी एंटीना से क्या कर रहा होता है, यानी इनका सेंस ऑर्गन है, एज अ सेंस ऑर्गन हम ले सकते हैं, ठीक है। लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ वर्टिब्रेट्स होते हैं इंसेक्ट्स, ठीक है, आर्थ्रोपोडा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, differentiate between plants and animals. तो आपने इसी तरह लाइन लगानी है दरमियान में, एक तरफ आपने ब्लैक फाउंटेन पेन से एनिमल्स और दूसरी तरफ प्लांट्स लिखना है और इनको पॉइंट्स में लिखना है, ठीक है। पहला हमारे पास है एनिमल्स आर हेट्रोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म, यानी कि वो एनिमल्स क्या होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक, यानी अपनी खुराक खुद नहीं बना रहे होते हैं। तो उसके उलट हम क्या लिखेंगे, plants are autotrophic organism, A U T O T R O P H I C, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास फुल स्टॉप के बाद नेक्स्ट है हमारे पास animals can move from one place to another, जबकि एनिमल्स क्या कह रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, जस्ट लाइक हम मूव कर सकते हैं ना एक जगह से दूसरी जगह, जबकि प्लांट नहीं मूव कर रहे। तो प्लांट को जिधर हम लोग सीड बोते हैं वहीं प्लांट बड़ा हो जाता है, ठीक है। वो ये नहीं कि एक जगह हमने सीड लगाई तो पौधा कहीं और निकल आता है। Plants can not move just like animals, ठीक है। अब नेक्स्ट है they grow through out throughout their life, ठीक है, थ्रू आउट पूरा वर्ड है। तो नेक्स्ट है they stop growing once they reach their adult form, यानी कि जब ये अडल्ट फॉर्म के बिल्कुल एक जवान बड़ा तनावर दरख्त बन जाता है तो ये अपनी ग्रोइंग स्टॉप कर देता है, यानी कि अपना बढ़ना स्टॉप कर देता है। जबकि एनिमल्स में ऐसा नहीं होता, वो मरते दम तक जब तक वो ज़िंदा है उनकी लाइफ है वो बढ़ते रहते हैं, उनकी उम्र ज़्यादा होती रहती है, ठीक है। ये सिक्स क्वेश्चंस हैं शॉर्ट, कहीं भी कोई मसला और आप मुझसे पूछें। और इसके अलावा जो है ये आपके पास क्या है, exercise है, तो ये आप सब ने कंप्लीट करके मुझे आपने सेंड करनी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।